नमस्कार, मैं हूं सलामत अली और आप देख रहे हैं DRV NEWS. Maharashtra के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray शुक्रवार को जनता को संबोधित करते हुए कहा उन्होंने कि दो दिन के बाद Maharashtra में lockdown लगेगा या नहीं लगेगा, इस पर निर्णय लिया जाएगा। दो दिन का समय दिया गया है जनता को कि वे संभल जाए, क्योंकि Maharashtra में पिछले कई दिनों से कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं, खतरा बढ़ रहा है। सरकार नहीं चाहती कि lockdown लगे, क्योंकि दोनों ही स्थिति में सरकार को नुकसान है। यदि lockdown लगता है तो अर्थव्यवस्था चरमराती है, जिससे खतरा बढ़ता है। दूसरी ओर यदि केसेस काबू में नहीं आए तो lockdown लगाना मजबूरी हो जाएगी सरकार की। यदि lockdown लग गया तो भी लोगों की परेशानियां बढ़ सकती है, जिससे सरकार की परेशानी बढ़ेगी। सरकार चाहती है कि lockdown नहीं लगे, लेकिन जनता यदि नहीं संभली, यदि कोरोना काबू में नहीं आया तो lockdown लग सकता है। इसी बीच दो दिन का समय दिया गया है। नाइट कर्फ्यू मुंबई में लगाया हुआ है ताकि लोग कोरोना से बचे और कोरोना को काबू में किया जा सके, लेकिन जनता है कि मानने को तैयार नहीं है। आठ बजे lockdown लगाया गया है। पुलिस जब तक नहीं आती तब तक कोई भी अपनी दुकानें बंद नहीं करते। आखिर क्या वजह है कि लोग पुलिस और बीएमसी के कार्य को बढ़ा रहे हैं? पुलिस और बीएमसी कोशिश में है कि कोरोना ना बढ़े, लोग खुद ब खुद समझे, परिस्थितियों को समझे और अपनी जिम्मेदारियों को निभाए, लेकिन लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं। जब तक पुलिस आकर दुकानें बंद नहीं करवाती है, लोग दुकान नहीं बंद करते। इससे होगा क्या? मजबूरन सरकार को Maharashtra में lockdown लगाना पड़ेगा, जो लोग नहीं चाहते। लोग यदि नहीं चाहते कि lockdown Maharashtra में फिर एक बार लगे, तो ये अब उन पर निर्भर करता है कि उन्हें किस तरह से अपनी जिम्मेदारी निभानी है। यदि लोगों ने ये समझ लिया कि उन्हें क्या करना है, Maharashtra सरकार लगातार गाइडलाइंस जारी कर रही है, यदि उनका पालन नहीं होता है तो lockdown लग सकता है। अब जनता की जिम्मेदारी है कि वे यदि नहीं चाहते कि फिर एक बार lockdown जैसी परिस्थिति आए उनके सामने, तो ये अब उनकी जिम्मेदारी है कि जो सरकार कह रही है, जो गाइडलाइंस जारी कर रही है, उसका पालन करे।
Uddhav Thackeray ने साफ कहा है कि बिना वजह घरों से बाहर ना निकले, बिना मास्क लगाए सड़कों पर ना घूमे, बेवजह सड़कों पर घूमने से बचे, साथ ही जो दिशा निर्देश जारी किए गए हैं उसका पालन करें। अब बाजारों की स्थिति की बात करते हैं तो अब भी लोग नहीं संभल रहे हैं, लोग बिना मास्क के बाहर घूम रहे हैं। आखिर वो लोग क्या सोच रहे हैं? क्या उन्हें लगता है कि कोरोना उनका रिश्तेदार है, उन्हें कोरोना नहीं होगा? अगर ये वो लोग समझ रहे हैं तो ये गलत समझ रहे हैं, क्योंकि कोरोना किसी का रिश्तेदार नहीं है। कोरोना किसी से भी, किसी में भी डाइवर्ट हो सकता है, किसी को भी कोरोना हो सकता है। कोरोना के बाद लगातार स्थिति बिगड़ती जाएगी। अब, अब भी समय है, लोगों से लगातार अपील की जा रही है, राज्य सरकार अपील कर रही है और प्रशासन भी अपील कर रहा है कि जो दिशा निर्देश जारी किए जा रहे हैं उनका पालन करें। DRV NEWS भी आप लोगों से अपील कर रहा है कि यदि आप लोग नहीं चाहते कि Maharashtra में लॉकडाउन लगे तो कृपया करके जो दिशा निर्देश जारी किया गया है उसका पालन करें। बिना मास्क के घरों से बाहर ना निकले, बेवजह घरों से बाहर ना निकले, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो ही बाहर निकले, भीड़ भाड़ वाले इलाकों में जाने से बचे और नाइट कर्फ्यू मुंबई में लगा हुआ है तो उसका भी पालन करें। पुलिस और बीएमसी के पास और भी कई ज़रूरी काम है, वो बार-बार ये काम छोड़कर आपको समझाने के लिए, आपकी दुकानों को बंद कराने के लिए, आपको घरों में भेजने के लिए उन्हें रोज़ बाहर आना पड़ रहा है। ये जनता की जिम्मेदारी है कि वे प्रशासन का सहयोग करे और ख़ुद को भी कोरोना से बचाए। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। इसके अलावा DRV news channel को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।